खंबा घनी mharo Rajasthan परिवार पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो सारे एमआरपीएन्स? I hope आप सब बहुत अच्छे हो। और मैं फिर से आ गई हूँ आप सब लोगों के सामने क्या current affairs के गिटर पिटर लेके। आज हम करने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट current affairs. सबसे पहले तो ये बता दूं, ये current affairs आरपीएससी के जिस जिस एग्जाम में current affairs लिखा हुआ है ना, वहां पे काम आने वाले हैं। चाहे आपका आरयूवीएनएल वाला वो एग्जाम हो, कॉलेज लेक्चरर वाला एग्जाम हो, सब इंस्पेक्टर एग्जाम हो, आरएएस एग्जाम हो, हर एग्जाम में, क्योंकि हम क्या पढ़ने वाले हैं राजस्थान के इंपॉर्टेंट पर्सन, इंपॉर्टेंट व्यक्ति, ठीक है। मई 2021 महीने में, अप्रैल और मई 2021 महीने में जो जो इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज रहे हैं उनके बारे में पढ़ने वाले हैं, बहुत सिंपल भाषा में, हंसते खेलते अपने टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। जो मेंबर्स हमारे साथ नए जुड़ रहे हैं, जो पहली बार हमारे mharo Rajasthan पे पधारे हैं, उनको अपने बारे में बता दूं, मेरा नाम Dr. Taruna Sharma है, Unacademy प्लस पे एजुकेटर इन चीफ हूं। आप सबके लिए बच्चों स्टडी सिंप्लीफायर फॉर सक्सेस, आपकी सक्सेस में पढ़ाई को जितना आसान बनाया जा सकेगा वो बनाएंगे mharo Rajasthan यूट्यूब चैनल पे और हमारे Unacademy के प्लेटफॉर्म पे। इसके साथ साथ एक्स्ट्रा आप कहां पे पढ़ सकते हैं, Unacademy के फ्री प्लेटफॉर्म पे, लर्निंग ऐप पे मेरी फ्री लाइव क्लासेस होती है, जिसको हम फ्री लाइव स्पेशल क्लासेस बोलते हैं। उसमें अगर अनलॉक कोड माना जाता है तो mharo Rajasthan परिवार का ही कोड आप सब लगाओगे, MRP10 आपको कोड लगाना है, क्लास में फ्री एंट्री आपको मिलेगी। कल रात को 9 बजे क्लास नहीं ले पाई थी, आंखों में बहुत दर्द हो रहा था, हेडेक हो रहा था, फलां ढिमका सारी चीज़ें मेरे साथ ही हो रही होती है, आपको पता ही है, झंडू बाम होता है। तो ये क्लास आज रात को 9 बजे होगी, आना ज़रूर है, लिंक सबको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मेरी फ्री लाइव क्लासेस सुबह 8 बजे होती हैं और कभी कभी मैं क्लासेस रात को 9 बजे लेती हूँ, ठीक है, क्लियर है सबको। इसके साथ साथ अगर आप चले शुरुआत करते हैं, साथ साथ बहुत हो गया आज का motivation. There is no substitute for hard work. Hard work का कोई सब्स्टिट्यूट या कोई विकल्प नहीं है, ये तो हमें करना ही पड़ेगा। लेकिन इसके साथ साथ सिंपल हार्डवर्क की कोई जगह अगर हम स्मार्ट हार्डवर्क करते हैं तो हमें कम समय में अच्छे रिजल्ट जरूर मिलते हैं। वही कोशिश mharo Rajasthan पे मेरी आप सबके लिए रहती है, ठीक है। और तभी हम अपने लक्ष्य तक भी पहुंचेंगे। mharo Rajasthan पढ़ेगा भी, बढ़ेगा भी, हर कोने तक, गाँव के हर कोने तक mharo Rajasthan यूट्यूब चैनल होना चाहिए। कैसे जाएगा? जब आप लोग इसको शेयर करोगे, ठीक है। अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लगते हैं, आपको हर वीडियो पे नोटिफिकेशन चाहिए तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके साथ साथ Unacademy प्लस पे पेड क्लासेस के लिए और नया मेगा ऑफर चल रहा है। 12 महीने का Subscription लेते हो तो 2 महीने का Subscription फ्री है, 2 साल का Subscription लेते हो तो 3 महीने का Subscription आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है। और इसका सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है, एक ही Subscription में कई सारे एग्जाम्स की तैयारी हम लोग कर सकते हैं, कोई अलग अलग Subscription अलग अलग एग्जाम के लिए नहीं लेना। उसके साथ साथ क्या मिल रहा है, mharo Rajasthan के स्पेशल सारे व्यूअर्स को, सारे सब्सक्राइबर्स को MRP10 code लगाने पे 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल रहा है। इस डिस्काउंट के लिए कोड कहां पे लगाना है, अगर आपको लगाने में दिक्कत होती है तो कोई टेंशन नहीं है, उसका मैं डायरेक्ट लिंक दे रही हूं लाइव चैट में पिन करके और कमेंट सेक्शन में, वहां पे जाओगे कोड आपको लगा लगाया मिलेगा 10% डिस्काउंट के साथ, तो आप डायरेक्टली जो है प्लस को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो कोड है सिर्फ आरपीएससी कैटेगरी में नहीं, यूनिवर्सल कोड है, Unacademy की किसी भी कैटेगरी में लगाओगे आप, एसएससी की तैयारी कर रहे हो, नेट की तैयारी कर रहे हो, सब जगह पे लगेगा, सब जगह पे लगेगा नहीं दौड़ेगा, आपको डिस्काउंट भी मिलेगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। राजस्थान के पर्सन्स मई महीने 2021 के हो गया प्रमोशन, अब हम अपनी पढ़ाई शुरू करते हैं, ठीक है। अच्छा, प्रमोशन अभी भी बाकी है भाई, सारे एग्जाम्स के लिए एक ही Subscription लेना है, ठीक है, अलग अलग जरूरत नहीं है आप लोगों को, सही है। चले तो let's start. Rajasthan state housing board के प्रेसिडेंट के रूप में किसको नियुक्त किया गया है 7 मई 2021 को? क्वेश्चन पढ़ो, मैं हट रही हूं स्क्रीन से ताकि आप बच्चों को क्वेश्चन ध्यान से दिखे। देखिए 30 सेकंड्स है आप लोगों के पास, अभी टाइमर भी लगाएंगे अपनी टेस्ट सीरीज में, ठीक है ना। शुरू करते हैं उसको भी देखेंगे, नहीं तो वो live class में होता है, live class में आओ तो विद टाइमर आपको टेस्ट सीरीज देने का मौका मिलता है, बहुत अलग प्लेटफॉर्म, बहुत यूनिक सी फीलिंग आती है। आना जरूर आज रात को 9 बजे, ठीक है। हाँ, तो इसका क्या है, Rajasthan state housing board, Rajasthan राज्य आवासन मंडल के अध्यक्ष 7 मई 2021 को किसको नियुक्त किया गया है? देखो, सबसे जहां पे आपका मन बहुत करता होगा राज पूरे राजस्थान में घूमे, बिल्कुल घूमना चाहिए, mharo Rajasthan है ही देखने लायक। इसके साथ साथ पूरे वर्ल्ड में घूमाओगे, दुनिया भर में कहीं भी घूमाओ, लेकिन ठीक है, वो जो है ना, मतलब चांदनी के चार ही दिन अच्छे होते हैं, चांदनी की चार रात क्या बोलते हो, वैसा ही कुछ है, ठीक है। लेकिन असली शांति आपको कहाँ पे मिलती है? अपने घर में आके मिलती है, ठीक है। अगर आप लोग ऐसा नहीं मानते तो हमारे पेरेंट्स, माता पिता तो यही मानते हैं, बच्चे कहाँ जाओगे, घूमाओ, विश्व में कुछ नहीं मिलेगा आपको, असली शांति तो घर में ही मिलती है, सबसे अच्छा सुख घर में मिलता है। तो आप याद कर लो, घर मतलब आवास, आवास मतलब हाउस, या हाउस में जब लोग रहने लग जाते हैं तो हम उसको होम स्वीट होम बोलते हैं। तो घर में आके आपको शांति मिलती है। तो आवासन मंडल के, हाउसिंग बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसको चुना गया है? शांति धारीवाल जी। नाम समझे, हाउसिंग और शांति, घर में शांति मिलती है, कीवर्ड याद हो गया, कितना तो आसान है। शांति धारीवाल जी को अपॉइंट किया गया है, ठीक है। और शांति धारीवाल जी के पास और कोई पोस्ट है? हाँ, इनके पास दो और पोस्ट है। क्या? ये हमारे अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टर है, नगरीय विकास मंत्री, और उसके साथ साथ जेडीए, जयपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी, यानी कि जयपुर विकास प्राधिकरण के भी अध्यक्ष यही हैं। तो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी हो जाती है। यहाँ पे सारा लिख दिया है। मई और जून के जब सारे पर्सन्स कंप्लीट करा दूंगी, कल तक कंप्लीट हो जाएंगे, पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, ठीक है। पिछले कुछ दिनों से मैं पीडीएफ अपलोड नहीं कर पा रही थी, एक्सट्रीमली सॉरी उसके लिए। वो क्या कन्वर्जन सही नहीं हो रहा था, हिंदी में गलत भाषा में उल्ट पुल्ट लिखा हुआ आ रहा था, तो मैं फाइल्स को कट शॉर्ट करके छोटे में कन्वर्ट करके फिर आपको पीडीएफ दूंगी, ठीक है। तो सबको मिल जाएगी, बेफिक्र रहना ना। मैं डिलीट करती हूँ कोई पीडीएफ वगैरह, मेरे को ये सब नहीं आता, ठीक है। आप लोगों के लिए ये सब कुछ, मुझे क्या डिलीट करना है, ठीक है। वो तो मैंने मजाक किया था एक दिन, कुछ बच्चे सीरियस हो गए उसको लेके, ठीक है। छठे स्टेट फाइनेंस कमीशन के अध्यक्ष के रूप में, चेयरमैन के रूप में किसको नियुक्त किया गया है 12 अप्रैल 21 को, ठीक है। तो इसका आंसर दीजिएगा कृष्ण कुमार गोयल, प्रद्युम्न सिंह, शरण कुमार बिम्बाले जी और ज्योति किरण। क्या आंसर आएगा इसका? फाइनेंस कमीशन, देखो मैं आपको बताती हूँ, वित्त आयोग, पैसे की बात करते हैं, राजस्थान में बात करें, गुजरात में बात करें, सबसे ज्यादा पैसा किसके पास होता है? मारवाड़ी कम्युनिटी के पास होता है। उसका कारण क्या है कि उनके पास इतना पैसा होता है? उसका कारण बच्चों ये है, वो ना कृष्णा जी को, भगवान श्री कृष्णा को क्या बना के रखते हैं, अपना बिजनेस पार्टनर बना के रखते हैं, ठीक है। तो आपको याद रखना है, भगवान श्री कृष्ण को हम पद्मनाभ भी कहते हैं, प्रद्युम्न भी कहते हैं। पर्सन कोई दमदार होना चाहिए जो पैसे को संभाल सके, कोई ऐसे उल्ट पुल्ट इधर उधर खर्च नहीं करते, ठीक है। तो छठे वित्त आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसको चुना गया है? प्रद्युम्न सिंह को चुना गया है। याद कर लो, पैसे को संभालने के लिए कोई हट्टा कट्टा भाई सॉलिड बंदा चाहिए हमें, ऐसे ही नहीं बात बनेगी। तो प्रद्युम्न सिंह जी को चुना गया है, ठीक है। अब इतने पैसे मारवाड़ी कम्युनिटी के पास आए कहां से? पहले दिन से कृष्णा को, कान्हा जी को अपना बिजनेस पार्टनर बनाया। तो वित्त आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे बच्चे? कृष्ण कुमार गोयल। कौन थे बच्चे? कृष्ण कुमार गोयल। याद हो जाएगा, I hope सबको याद हो रहा है, मजा भी आ रहा है। मजा आ रहा है तो एक लाइक तो बनता है, लाइक तो बनता है। लाइक नहीं करते हो, कमेंट नहीं देते हो आप लोग, ऐसा मत क्या करो, ठीक है। चलो एक बात आपको याद रखनी है, इस कमीशन का जो टाइम पीरियड है वो थोड़ा कम रखा गया है, वन एंड हाफ ईयर। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ये पूछ सकते हैं आपसे। छठे फाइनेंस कमीशन का टाइम पीरियड, टेन्योर कितना है? डेढ़ साल होगा इसका टेन्योर, ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है, याद रखनी है डेढ़ साल। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन, इसके वित्त आयोग के, छठे वित्त आयोग के और सदस्य कौन-कौन बनाए गए हैं, मेंबर्स किसको बनाया गया है, तो ये भी याद रखेगा। आयोग में पहले मंत्री रह चुके हैं हमारे लक्ष्मण सिंह, इनको डाला गया है, लक्ष्मण सिंह पहले मंत्री रहे हैं। भाजपा के विधायक रहे हैं अशोक लाहोटी जी, तो इनको भी सदस्य बनाया गया है। देखो सारे महाभारत जैसे नाम नहीं लग रहे आपको, प्रद्युम्न, लक्ष्मण, लक्ष्मण और एक आपको याद करना है लक्ष्मण लाहोटी, तो अशोक लाहोटी याद हो जाएंगे, ठीक है। अध्यक्ष किसको बनाया गया? प्रद्युम्न सिंह को। मेंबर्स किसको बनाया गया? अशोक लाहोटी भाजपा के विधायक रहे हैं और पूर्व मंत्री रहे हैं लक्ष्मण सिंह, उनको। फाइनेंस कमीशन में कितने सदस्य होते हैं, कितने चेयरमैन होते हैं? एफ से फाइनेंस, एफ से फोर याद करो। फाइनेंस मैं आपको बताती हूँ, देखो एफ आई आ रहा है, टोटल मेंबर्स कितने होंगे? एफ आई से याद करो फाइव, टोटल फाइव होंगे। और इनको ब्रेक डाउन करें तो अगर हम, तो एक अध्यक्ष चार मेंबर्स, एक चेयरमैन और चार सदस्य, याद कर लोगे वन प्लस फोर। वैसे टोटल कितने होंगे? फाइनेंस फाइव, ठीक है, चारों उंगलियां घी में हैं जो फाइनेंस कमीशन जिसके पास पैसे हैं भाई, तो पांच में टोटल मेंबर्स हैं। अगर हम बाइफर्केशन करेंगे, एक अध्यक्ष होगा, चार इसके सदस्य होंगे। क्लियर है सबको? और जानते हैं फाइनेंस कमीशन के बारे में, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इससे पहले जो फाइनेंस कमीशन था, पांचवा वित्त आयोग, उसके अध्यक्ष कौन थी? आपको याद करना है किरण शुक्ला, श्रीमती ज्योति कृष्ण, किरण शुक्ला। ये क्वेश्चन आएगा तो आपको याद रखना है, याद कर लोगे, ठीक है। अच्छा, अब आपको बताती हूँ फाइनेंस कमीशन से रिलेटेड कॉन्स्टिट्यूशन में, संविधान में आर्टिकल कौन-कौन से हैं, ठीक है। तो पहले तो ये लिखा गया है आर्टिकल नंबर 280 के अंदर कि सेंट्रल फाइनेंस कमीशन होगा, केंद्रीय वित्त आयोग होगा और राज्य स्टेट फाइनेंस कमीशन राज्य वित्त आयोग होगा। 280 में ये बात कही गई। फिर जब तिहत्तरवां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट हुआ, पंचायती राज वाला seventy third constitution amendment act 92 जब हुआ था, ठीक है, संविधान संशोधन, उसके तहत जो है आर्टिकल 243 आई में ये कहा गया पंचायती राज के लिए उनको कितना पैसा जाना चाहिए वो डिसाइड करने के लिए एक स्टेट राज्य वित्त आयोग का गठन किया जाएगा, स्टेट फाइनेंस कमीशन जो है वो बनाया जाएगा। क्लियर है सबको? याद कर लोगे तो दो आर्टिकल रिलेटेड है फाइनेंस कमीशन से बच्चे, कौन कौन से? एक है अपना 280, एक है 243 आई। अब आपको मुश्किल हो रही होगी याद करने में, आई कैसे याद करूं, बी कैसे याद करूं, एफ आएगा, आई आएगा, जी आएगा। बच्चे जिसके पास ज्यादा पैसा आ जाता है ना, क्या करे, पैसा चीज ही ऐसी है, माया ज्यादा आ जाती है तो मैं भी आ जाता है उस बंदे में, ठीक है। जिसके पास ज्यादा माया आ जाती है उस बंदे में मैं ज्यादा आ जाता है। और मैं की English क्या होती है? आई, I love money बोल सकते हो, ठीक है। तो 243 आई आर्टिकल है, भूलोगे तो नहीं, 243, 243 आई आर्टिकल, ठीक है। अब 243 भी नहीं याद हो रहा तो उसने इतने पैसे कमाए कैसे हैं, 2 3 4 करके कमाए, अक्कड़ बक्कड़ इधर उधर घुमा के कमाए हैं, तो याद कर लो 243। क्लियर है सबको? चलो शुक्र है याद हो गए होंगे शायद से, ठीक है। उसके बाद है पहले फाइनेंस कमीशन कब बना? 1995 में, 1995 से 2000 में, दूसरा 2000 से 2005 में, तीसरा 2005 से 2010 में, चौथा 10 से 15, पांचवा 15 से 20 और छठा अभी बना है 2021 में। ये तो याद हो जाएगा। 1995 से कोई आगे पीछे नहीं करना, ईयर साइड 5-5 साल बस हमें ऐड करने, ठीक है। पहले फाइनेंस कमिश्नर कौन रहे हैं? कृष्ण कुमार गोयल, ये तो मैंने याद करवा दिया आपको। अब एक और बात बताती हूँ आपको, जिसके पास इतना ज्यादा पैसा होगा, पैसा इन्वेस्ट कहाँ पे करता है इंसान? पैसा इन्वेस्ट करता है जमीन जायदाद खरीदने में या गोल्ड खरीदने में। महिलाएं खास तौर पे गोल्ड खरीदेंगी, गोल्ड के सेट भी बनवा सकती हैं, ठीक है। उस सेट में क्या जड़वाएंगी? हीरे, जवाहरात, मोती, नग, यही सब जड़वाएंगे, रतन जड़वाएंगे। तो फाइनेंस कमीशन के जो अध्यक्ष रहे हैं उनके नामों में रतन, जेमस्टोन्स आ रहे हैं। कौन कौन से? एक हीरा, एक माणिक, जो सबसे महंगे वाले। हीरा मतलब डायमंड, डायमंड डी पियर्स, डायमंड है सदा के लिए, सुना होगा आप सबने, ठीक है। और दूसरे नंबर पे माणिक, जो सूर्य का स्टोन होता है, ठीक है। मैं एस्ट्रोलॉजी नहीं पढ़ा रही हूँ, फिर भी आपको बता देती हूँ, सन का होता है माणिक यानी कि रूबी। तो ये दो नाम जो है आएंगे। दूसरे फाइनेंस कमीशन के अध्यक्ष कौन रहे हैं? हीरालाल देवपुरा जी। कौन रहे हैं? हीरालाल देवपुरा। हीरा आ गया, लाल कलर का रतन होता है माणिक, याद कर लो। तीसरे फाइनेंस कमीशन के अध्यक्ष कौन रहे हैं? माणिक चंद सुराना जी। कौन रहे हैं बच्चों? माणिक चंद्र सुराना। पांचवें के डॉक्टर ज्योति किरण मैंने अभी याद करवाया। चौथे के और देख लेते हैं, चौथे के रहे हैं बीडी कल्ला।
चौथे के क्या रहे हैं? बीडी कल्ला। इन्होंने क्या किया, अपने जो हीरे जवाहरात थे उसको काले रंग का टीका लगा दिया, नजर ना लग जाए किसी की, ठीक है। तो चौथे फाइनेंस कमीशन के जो अध्यक्ष हैं उनका क्या नाम है? बीडी कल्ला। और पांचवे के श्रीमती ज्योति किरण शुक्ला, ये तो हमने कर ही दिया। छठे के प्रद्युम्न सिंह, दो मेंबर्स जुड़े हैं लक्ष्मण सिंह, अशोक लाहोटी। भूलोगे तो नहीं, I hope नहीं भूलोगे। जल्दी से लाइक कर दीजिए अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है। अच्छा, कुछ हम पांचवें वित्त आयोग की सिफारिशें भी देख लेते हैं। अनुशंसा जो पांचवें वित्त आयोग ने रिकमेंडेशन की कि कितना पैसा पंचायती राज इंस्टीट्यूशन को जाना चाहिए, जिला परिषद को जाना चाहिए, पंचायत समिति को जाना चाहिए, वो भी देख लेते हैं। पांचवें वित्त आयोग के मुताबिक सरकार की इनकम का कुल हिस्से का सात पॉइंट एक परसेंट, seven point one eight two, तो आप सात पॉइंट एक भी याद करोगे तो भी चलेगा, ठीक है। सात पॉइंट अट्ठारह परसेंट किसको जाना चाहिए? पीआरआई, पंचायती राज संस्थाओं को जाना चाहिए, ठीक है। पांच परसेंट जिला परिषद को जाना चाहिए, पंद्रह परसेंट पंचायत समिति, समिति मतलब खूब सारे लोग, तो उनको सबसे ज्यादा जाएगा। पंचायत समिति को कितना जाना चाहिए ये सरकार ने अभी एक्सेप्ट नहीं किया है, ये इनकी रिकमेंडेशन है, ठीक है। तो पांचवें वित्त आयोग के अकॉर्डिंग पंचायती राज इंस्टीट्यूशन को सात पॉइंट अठारह परसेंट, पांच परसेंट जिला परिषद को और पंद्रह परसेंट किसको जाएगा बच्चे? पंचायत समिति को जाना चाहिए। क्लियर है, याद हो रहा है सबको? चले आगे चलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले बताओ, दूसरे क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन तैयार करवा दिए मैंने आप लोगों को? सच्ची सच्ची ऑनेस्टी से बताओ जरा, दस क्वेश्चन तो तैयार करवा ही दिए है ना, फाइनेंस कमीशन पूरा ही पढ़ा दिया ऑलमोस्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसका आंसर दो। आज मैं पानी लाना भूल गई भाई, गया पानी नहीं है आज मेरे पास, अरे कोई बात नहीं, चलो आंसर दो इसका, पढ़ो। एक कमेटी बनाई गई है भाई कि हमें पता है ना आरपीएससी में हमारे एग्जाम्स लटक झटक के लटक झटक के लटक झटक के पंचवर्षीय योजना बन गए हैं, तो वो एग्जाम जल्दी जल्दी हो सके, वो इंटरव्यू वगैरह जल्दी जल्दी हो सके, सरकार ने 10 अप्रैल 2021 को एक कमेटी बनाई है। तो इस कमेटी के अध्यक्ष किसको बनाया गया है ये क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे, ठीक है। एम एल कुमावत जी, सुमन चक्रवर्ती, बद्री नारायण या फिर कोई भी नहीं, नन ऑफ the above. तो देखो अभी हमारी क्या रिक्रूटमेंट बहुत ढीली ढाली प्रोसीजर चल रहा है, बहुत ढीला प्रोसीजर चल रहा है, तो हमें क्या चाहिए? कोई ऐसा बंदा चाहिए काम करने वाला, जो कर्मठ हो, काम करने वाला बंदा हो, उसी को उस कमेटी का चेयरमैन बनाया गया ताकि रिक्रूटमेंट बहुत जल्दी जल्दी हो, भर्ती जो है सरकारी नौकरियों में वो जल्दी जल्दी हो। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, समझ तो गए होंगे, इतने तो एमआरपीएन स्मार्ट है भाई। कर्मी, कर्मठ बंदा, काम करने वाला बंदा, कुमावत, एम एल कुमावत जी को बनाया गया। किसको बनाया गया याद कर लोगे, एम एल कुमावत जी को बनाया गया। क्लियर है? बोलो जल्दी जल्दी बताओ, शाबाश। चलो आगे देखते हैं, ठीक है। एम एल कुमावत जी पे और क्या क्वेश्चन आ सकते हैं? ये आरपीएससी के फॉर्मर चेयरमैन, पूर्व अध्यक्ष भी रह चुके हैं। आरपीएससी के क्या रह चुके हैं बच्चों? फॉर्मर अध्यक्ष, पूर्व चेयरमैन भी फॉर्मर अध्यक्ष, पूर्व चेयरमैन, देखो मेरे काम जरा, फॉर्मर चेयरमैन और पूर्व अध्यक्ष भी रह चुके हैं। झंडू बाम होता है ना फिर हमारे साथ, क्या करें, कोई बात नहीं, ठीक है। इसके अलावा इस कमेटी में और कौन-कौन मेंबर्स रहे हैं, देखो बच्चे, एक तो पूर्व आईएएस ऑफिसर है, फॉर्मर आईएएस ऑफिसर जिनका नाम है खेमराज, ठीक है। एक पूर्व आरएएस ऑफिसर है, फॉर्मर आरएएस ऑफिसर बद्री नारायण, ठीक है। एक Rajasthan staff collection selection board, Rajasthan कर्मचारी आयोग, कर्मचारी चयन आयोग जो है ना, हाँ, उसके सलाहकार एडवाइजर हैं जिनका नाम है, ये क्या नाम है इनका, अरे एडवाइजर टू, हाँ हाँ एडवाइजर जो हैं और फॉर्मर आरएएस हैं बद्री नारायण, ठीक है, सॉरी, ठीक है। राजस्थान एसएससी के चेयरमैन, एडवाइजर और क्या हो रहा है आज इतना झंडू बाम क्यों हो रहा है, फॉर्मर आरएएस ऑफिसर बद्री नारायण और आरपीएससी के जो करंट में सेक्रेटरी हैं, अभी भी सचिव है शुभम चौधरी। देखते हो ना जब भी कोई डेट आती है इंटरव्यू की कुछ भी, नीचे उनके आपको साइन मिलते हैं, तो वो भी इसके मेंबर है। इनके साथ साथ इंस्पेक्टर जनरल ऑफ रजिस्ट्रेशन और stamps, inspector general of registration stamps का मतलब है बच्चे, कहाँ गई हिंदी हमारी, ये रही, कहाँ गई कहाँ गई कहाँ गई, ये रही, हाँ, महानिरीक्षक पंजीयन एवं मुद्रांक विभाग के महावीर प्रसाद। तो ये चार जो हैं इस समिति के और मेंबर्स रहेंगे। देखो एक आईएएस ऑफिसर है खेमराज याद हो गया, एक आरएएस ऑफिसर जो आरएसएससी के एडवाइजर भी हैं बद्री नारायण, ठीक है, एक प्रेजेंट अभी जो सेक्रेटरी हैं आरपीएससी के शुभम चौधरी, और एक जो है रजिस्ट्रेशन और स्टैम्प्स वाले डिपार्टमेंट में इंस्पेक्टर महावीर प्रसाद, उनको इसमें मेंबर एज अ सदस्य नियुक्त किया गया है, ठीक है। अच्छा, गवर्नमेंट के जो ज्वाइंट सेक्रेटरी हैं, संयुक्त सचिव हैं जय सिंह, वो इसके मेंबर सेक्रेटरी रहेंगे इस कमेटी के। क्या रहने वाले हैं? सदस्य सचिव रहने वाले, ठीक है। क्या रहेंगे? सदस्य सचिव रहने वाले हैं। चलिए शाबाश, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कमेटी किन किन चीजों पे रिपोर्ट देगी अपनी, सारे रिक्रूटमेंट से रिलेटेड जो भी चीजें सब पे देगी, वैकेंसी, कितनी वैकेंसी है, कितने टाइम में वैकेंसी भर्ती हो जानी चाहिए, अगले आने वाली वैकेंसियों का एनुअल कैलेंडर, सालाना कैलेंडर रिलीज करना, कब होगा कब नहीं होगा क्या होगा, ठीक है, सिलेक्शन लिस्ट देना, कोई जुडिशियल न्यायिक डिस्प्यूट है, विवाद है, उसको जो है सॉल्व करना, उसको कैसे सॉल्व किया जा सकता है उसके उपाय बताएगी, ठीक है, सर्विस रूल्स में कोई चेंज करने हैं उसको देखेगी जरूरत है या नहीं जरूरत है। कुल मिला के नौकरी से रिलेटेड जितने प्रावधान है उस सब के ऊपर ये रिपोर्ट देने ही वाली है, ठीक है। तो ज्यादा याद करने की जरूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिकली आपको याद रहने ही वाले हैं, ठीक है, याद रहने ही वाले हैं। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन पढ़ो आप लोग और इसका आंसर दो। हम्म, बताइएगा जरा, के के बिरला फाउंडेशन का 2020 का सरस्वती सम्मान पुरस्कार किसे मिला है?
शरद पगारे, शरण बिम्बाले, सुमन चौधरी, मोहन कृष्ण बोहरा जी को। किसको मिला है? शाबाश, आप लोगों को आंसर देना है, टेल मी। हाँ, तो इसका आंसर होगा के के बिरला फाउंडेशन 2020 अवार्ड जो मिला है बच्चे, किसको मिला है? अवार्ड का नाम क्या है? सरस्वती। सरस्वती जी की शरण में हम सब जाते हैं ताकि हम कामयाब हों, ठीक है, हमें बहुत ज़्यादा विद्या मिले, हम कामयाब हों, हमारा एग्जाम में सिलेक्शन हो, ठीक है। तो याद कर लो, सरस्वती सम्मान पुरस्कार है ना, सरस्वती जी की शरण में तो सबको ही जाना चाहिए। तो इसका आंसर है शरण कुमार बिम्बाले। शरण शब्द आएगा इनके नाम में, शरण कुमार बिम्बाले। भूलोगे तो नहीं। सरस्वती सम्मान पुरस्कार के के बिरला फाउंडेशन का किसको मिला है? शरण कुमार बिम्बाले जी को। इस फाउंडेशन के चार अवार्ड हैं टोटल, मुख्य मुख्य वो देख लेते हैं। व्यास सम्मान पुरस्कार किसको दिया गया है? व्यास सम्मान पुरस्कार जो दिया गया है, याद कर लो, शरद पगारे जी को दिया गया है। कौन सी बुक के लिए इन्होंने लिखा है? पाटलिपुत्र की साम्राज्ञी, ठीक है, एम्प्रेस ऑफ पाटलिपुत्र, ये उल्टा लिखा हुआ है, सॉरी, इसको थोड़ा सा ठीक कर लेना, ठीक है। पाटलिपुत्र की साम्राज्ञी व्यास सम्मान पुरस्कार किसको मिला है? शरद पगारे जी को। सरस्वती सम्मान मिला है शरण कुमार बिम्बाले जी को, अभी अभी किया। कौन सी बुक के लिए मिला है? सनातन। देखो सरस्वती जी की शरण में जा रही है, कौन सा धर्म है हमारा? ये हमारा सनातन धर्म है, उससे याद कर लो। कौन सी बुक के लिए मिला है इनको? सनातन के लिए। कौन सी क्रिएशन है इनकी? सनातन, ठीक है। इसके अलावा दो और अवार्ड्स हैं, वो भी देख लेते हैं। घनश्याम दास बिरला अवार्ड, घनश्याम मतलब कृष्ण जी की बात हो रही है, महाभारत के अंदर कृष्ण जी ने सबको अपने चक्कर में फंसाया ही हुआ था, तभी तो कौरव हारे थे। तो घनश्याम दास जो अवार्ड है, आपको एक कीवर्ड याद करना है बच्चों, बड़ी जल्दी ये याद होने वाला है आपको, ठीक है। ये सिर्फ याद करने के लिए ट्रिक्स हैं, डिस्क्लेमर साथ है, किसी को हर्ट नहीं कर रहे, हम सबकी बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट करते हैं, तहे दिल से रिस्पेक्ट करते हैं, ठीक है। घन चक्कर, घन चक्कर वर्ड याद करो। तो घनश्याम दास बिरला अवार्ड किसको मिला है? प्रोफेसर सुमन चक्रवर्ती जी को। तो इनके नाम में चक्र शब्द आ रहा है, आ रहा है। आईआईटी खड़गपुर से मैकेनिकल इंजीनियर है, याद कर लोगे, ठीक है। किसको मिला है? घनश्याम दास बिरला अवार्ड प्रोफेसर सुमन चक्रवर्ती जी को दिया गया है। उसके अलावा बिहारी पुरस्कार किसको मिला है? यहाँ पे बिहारी अवार्ड भी आएगा बच्चे, तो बिहारी में तो कुछ नहीं करना, बिहारी बोहरा ऐसे याद करना है। तो बिहारी पुरस्कार मिला है मोहन कृष्ण बोहरा जी को। तो इसमें बिहारी जी के पर्यायवाची सारे शामिल है, मोहन भी बोलते हैं उनको, कृष्णा भी बोलते हैं हम उनको, ठीक है। तो मोहन कृष्ण बोहरा जी को ये अवार्ड मिला है, ठीक है। तो कौन सी बुक के लिए मिला है? तस्लीमा संघर्ष और साहित्य, ठीक है। बोहरा जी की कौन सी पुस्तक, कौन सी क्रिएशन के लिए मिला है इनको? तस्लीमा संघर्ष और साहित्य, ठीक है, याद कर लोगे। और शरण कुमार बिम्बाले जी को सनातन के लिए याद हो गए। के के बिरला फाउंडेशन पुरस्कार 2020, यस और नो बताओ, जल्दी जल्दी बताओ। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ो, इसका आंसर दो। स्क्रीन से हट रही हूं मैं ताकि आप लोगों को सब कुछ क्रिस्टल क्लियर दिखे।
हाँ जी, देखिए 9 अप्रैल 2021 को, ठीक है, हमारा बाणेश्वर धाम डेवलपमेंट बोर्ड बनाया गया, ठीक है। इसके पहले चेयरमैन के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है? बाणेश्वर धाम विकास केंद्र जो बना है इसके जो है अध्यक्ष के रूप में किसको चुना गया है 9 अप्रैल 2021 को? गिरजानंद महाराज जी को, अच्युतानंद महाराज जी को, नंदी महाराज जी को, या फिर नन ऑफ द अबव, किसी को नहीं, किसको चुना गया है? तो आपको याद रखना है अच्युतानंद महाराज जी को चुना गया है। मुझे लग रहा है ये क्वेश्चन 7 स्टार इंपॉर्टेंट है, बाणेश्वर धाम बोर्ड, क्योंकि पहली बार बना है, हमारे आदिवासियों के लिए लॉन्ग टाइम से डिमांड थी इसकी, बाणेश्वर धाम बनाया जाए। इसकी अनाउंसमेंट कब हुई थी? इसकी अनाउंसमेंट हुई थी बच्चों 2019 के बजट में हमारे मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने की थी। 2019 में अशोक गहलोत जी के द्वारा की गई थी और इसका अब चेयरमैन जो है फर्स्ट अपॉइंट हुए हैं अच्युतानंद महाराज जी। याद कर लोगे, बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मुझे लग रहा है, अब पता नहीं, मुझे लग रहा है इंपॉर्टेंट तो है, ठीक है। इसका ब्लूप्रिंट बनेगा, इसके अंदर टोटल कितने मेंबर होंगे इस
अरे क्या हो गया, रुके बच्चे जरा होल्ड करें, लाइट चली गई है आई बिलीव, चली भी ना, क्या हो गया है, एक सेकेंड।